नमस्कार, tanvitiwarivlogs में आपका स्वागत है और मैं हूं तन्वी। तो आज मैं लेके आई हूं आपके लिए कद्दू की ऐसी ज़बरदस्त और मज़ेदार सब्ज़ी जो आपने पहले नहीं खाई होगी। कुछ लोगों को कद्दू पसंद नहीं होता है, पर अगर आप ये सब्ज़ी ट्राई करेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए देख लेते हैं कि कद्दू की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो ये मैंने पीला कद्दू ले लिया है, धुल लिया है अच्छे से और इसका छिलका निकाल लिया है। और इधर ले लिया है मैंने तीन बड़े चम्मच बेसन लिए हैं, पाँच से छः काजू ले लिया है और ये ले लिया है मैंने दो बड़े चम्मच दही और आधी छोटी चम्मच जीरा है इसमें और एक पिंच हींग है। स्वादानुसार नमक ले लेंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर और आधी चम्मच गरम मसाला, जो हम घर में मसाले यूज़ करते हैं। और ये दो बड़े चम्मच हरी धनिया है, बारीक काट लिया है मैंने इसे। और ये तीन टमाटर ले लिए हैं मैंने, धुल लिया है अच्छे से, मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं मैंने। पाँच से छः हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं, आपको कितना तीखा खाना है। दो प्याज लिया है मैंने मीडियम साइज़ के और आधा इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। तो काजू को हमें टमाटर के साथ पेस्ट बनाना है, पर उससे पहले हम कद्दू को ग्रेट कर लेंगे। देखिए, अगर आप ये कद्दूकस मशीन यूज़ कर रहे हैं तो हमें बड़े वाले दांत से नहीं करना है, छोटे वाले दांत से इसके कद्दूकस करना है। तो अगर आप ये वाली कद्दूकस यूज़ कर रहे हो ना तो हाथ बहुत संभाल के करें, क्योंकि इससे थोड़ा सा लगने का खतरा रहता है। आपके पास दूसरी मशीन हो तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो पहले मैं इसे कद्दूकस कर लेती हूँ अच्छे से। तो कद्दू का कोफ्ता बनाने के लिए हमें पीले कद्दू की ही ज़रूरत है और पीले कद्दू का ही कोफ्ता बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो देखिए, सारे कद्दू को पहले मैं कद्दूकस कर लूँगी ऐसे बहुत ही आसानी से, हाथ को संभाल के करें। ये देखिए, सारे कद्दूकस को मैंने कद्दू को मैंने कद्दूकस कर लिया है और कद्दू को कद्दूकस कर लिया है। <laughs> और ये देखिए, तो इसका पानी हमें निकालना नहीं है और इधर पीस लेते हैं पहले। तो प्याज के साथ हम हरी मिर्च नहीं डालेंगे, पहले प्याज और अदरक हम का पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, काट लेती हूँ प्याज को और इसका पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसमें डालते हैं काजू और टमाटर। तो काजू, टमाटर और मिर्ची का एक साथ ही पेस्ट बनाना है हमें।
इसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है और अब आते हैं अपने कद्दू पर। तो कद्दू में सबसे पहले डालेंगे हम एक पिंच के करीब हल्दी डालेंगे इसमें, जैसे हम एक पिंच हींग डालते हैं ना, बिल्कुल उतना ही। और नमक डाल देंगे एक पिंच और उतना ही हम जीरा डाल देंगे इसमें। और धनिया भी डाल देते हैं थोड़ा सा। और अब इसमें डालते हैं धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच। धनिया पाउडर ऑप्शनल है। अब इसे मिला देते हैं और बेसन डालते हैं इसमें। तो दो बड़े चम्मच मैंने इसमें बेसन डाल दिया है। बेसन की मात्रा आप बढ़ा सकते हैं क्योंकि कद्दू में बहुत पानी होता है, तो बहुत गीला गीला पकौड़ी इसकी तैयार नहीं हो पाएंगी। तो इन कद्दू को हमको पकौड़ी बनाना है और एक चम्मच बेसन मैं इसमें और ऐड कर देती हूँ, ये देखिए, ताकि हमारी पकौड़ी अच्छे से बन सके। मिला देते हैं अच्छे से, इसका बैटर तैयार कर लेते हैं, ये देखिए। और ये इसका बैटर तैयार हो चुका है। और इधर मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई, गैस को करते हैं ऑन और इसमें डालते हैं तेल। तो मैंने इसमें सरसों का तेल यूज़ किया है, आप चाहें तो रिफाइंड की भी पकौड़ी बना सकते हैं या आप घर में जो भी तेल यूज़ करते हो आप उसकी पकौड़ी बना के तैयार कर लें। तो देखिए तेल गरम हो चुका है और कद्दू से देखिए कितना ज़्यादा पानी निकला है। तो जब आप बैटर तैयार कर लो तो आप जल्दी जल्दी पकौड़ी बना के तैयार कर लो, क्योंकि कद्दू से बहुत पानी निकलता है, फिर आपको बार बार बेसन ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए कितना पानी है इसमें, पर ये पकौड़ी बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो पहले थोड़ा सा बैटर इसमें डाल के देखते हैं कि तेल हमारा गर्म हुआ है या नहीं। तो तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सारी पकौड़ियों को अपने डाल देते हैं। तो पकौड़ी आप चम्मच की सहायता से भी डाल सकते हो और हाथ से भी डाल सकते हो। हाथ से डालोगे तो ये गोल गोल पकौड़ी बन के तैयार होगी और देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। ये देखिए सारी पकौड़ियों को ऐसे डाल देते हैं। आपकी कढ़ाई में जितनी पकौड़ी आ सके आप उतनी ही डालें। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही हमें पकौड़ी को तैयार कर लेना है। बहुत ही टेस्टी पकौड़ी हमारी बनके तैयार होगी। आप इसे चाय और नाश्ते के साथ भी खा सकते हैं, नाश्ते के रूप में भी खा सकते हैं और चाय के साथ भी ले सकते हैं। तो सारी पकौड़ियों को हम ऐसे मिला देते हैं और इसे पलट लेते हैं, देखते हैं हमारी पकौड़ी पकी है या नहीं।
तो सारी पकौड़ियों को ऐसे पलट देंगे। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही। तो हमारी पकौड़ी अच्छी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। हमें इसे ज़्यादा नहीं लाल करना है। जब हम कोफ्ते के लिए पकौड़ी बनाएँ तो ज़्यादा लाल ना करें पकौड़ियों को, फिर वो देखने में अच्छी नहीं लगती हैं। तो इसे भी पलट लेती हूँ मैं। ये देखिए, तो एक मिनट तक इसे पकने देंगे। सारी पकौड़ियों को हम ऐसे ही तल के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, सारी पकौड़ियों को मैंने पक तल के तैयार कर लिया है। देखिए, बहुत ही सुंदर पकौड़ी हमारी बनी है। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करें घर में। और इधर चढ़ा देते हैं पैन। इसमें मैंने डाला है दो से तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। और अब हम इसमें डालते हैं जीरा और हींग। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज डालने के बाद हम पैन को कवर कर देंगे, वरना प्याज की छोटी छोटी बूंदें वो फेस पे भी आती हैं। तो फिर से इसे मिला देते हैं एक मिनट के लिए। ये देखिए, और चेक कर लेते हैं कि हमारी प्याज पकी है या नहीं। तो ये देखिए, अभी प्याज पकी नहीं हुई है। तो हमें प्याज को अभी दो मिनट तक और गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। चलाते रहेंगे। फिर से ढक देते हैं एक मिनट के लिए। बीच बीच में आप चेक करते रहें और चेक कर लेते हैं फिर से। देखिए, अब प्याज पक चुकी है। अब इसमें मैं ऐड करती हूँ अपने मसाले। तो मिला दें इसे अच्छे से। तीखा आप अपने पसंद अनुसार कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची एक चम्मच से डेढ़ चम्मच डाल सकते हैं। मैंने आधी चम्मच यूज़ करी है। ये देखिए, अब इसमें डालते हैं टमाटर का पेस्ट। इसे भी मिलाते रहेंगे बिल्कुल इसी तरह से। और ढक दिया था मैंने इसे। अब देखिए, चेक कर लेते हैं कि मसाले हमारे पके हैं नहीं। तो देखिए, मसालों में अच्छा तेल आ, आ चुका है ऊपर तक और मसाले हमारे भून के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन, जो हमने एक चम्मच बचा के रखा था बेसन। और आप इस ग्रेवी को किसी और भी सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हो। आपको अगर ग्रेवी ज़्यादा लग रही हो तो आप इसमें से दो से तीन चम्मच ग्रेवी निकाल के रख दें और अगले दिन कोई सब्ज़ी बनाएँ आलू मटर की, तो आप ये ग्रेवी उसमें यूज़ कर सकते हो।
चला देंगे और अब इसमें डालेंगे दही। तो दही मैंने फेंट ली है अच्छे से। दो बड़े चम्मच इसमें दही डाल रही हूँ। और दही डालने के बाद गैस को कर देते हैं थोड़ा सा धीमा। अब देखिए हमारी ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है। डालते हैं नमक। स्वादानुसार नमक डालें या एक बड़े चम्मच नमक डालें इसमें। ये देखिए, मिला देते हैं नमक को और अब इसमें डालते हैं पानी। तो पानी मैंने इसमें डेढ़ गिलास तक यूज़ किया है। गाढ़ा पतला आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छी ग्रेवी हमारी बन गई है और आधे गिलास पानी मैंने इसमें और डाला है। तो गैस को थोड़ा सा लो फ्लेम पर ही रखेंगे और आधी गिलास पानी इसमें फिर से डाल देती हूँ। तो दो गिलास मैंने इसमें पानी डाला है और इसे कवर कर देते हैं और पाँच मिनट तक पकने देते हैं। तो देखिए ग्रेवी हमारी पाँच मिनट बाद पक चुकी थी और अब मैं इसमें डालूँगी अपनी पकौड़ियों को। तो सारी पकौड़ियों को एक एक करके डाल दें। देखिए बहुत ही अच्छी सॉफ्ट पकौड़ी हमारी बन गई है। तो फिर से इसे मिला देते हैं और ये सब्ज़ी हमारी बनके तैयार है। दो मिनट हमें इसे और पकाना है। धनिया डाल देते हैं थोड़ा सा। ये कवर कर देती हूँ मैं पैन को और दो मिनट तक इसे पकाना है हमें इसे, जब तक कि पकौड़ियों में सारे स्वाद आ जाए। तो देखिए, और ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है kaddukekofte, जो बहुत ही टेस्टी हैं खाने में। आप एक बार घर में ट्राई ज़रूर करें। ये देखिए, तो इसे बाउल में निकाल लेती हूँ पहले और फिर आपको दिखाती हूँ कि ये हमारी kaddukekofte कैसे बने हैं। तो पास से देखिए कितनी अच्छी लग रही है सब्जी। डालते इसमें थोड़ा सा हरा धनिया। ये देखिए। सो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।